हे गाईज वेल्कम बैक टो अबर चैनल जी रोट इंफिनिटी स्वाज की वीडियो में पताऊंगा अगर आपको भी एमाज़ोन में यह प्रॉब्लम आ रही है जब आप ओनलाइन पेमेंट करते हो अपने प्रॉडक्ट की और यहां पर लिखा रहा है पेमेंट फेल्ड तो ऐसा कुछ लिखा था जब भी आप ओनलाइन पेमेंट करने के गोशिश कर रहे हो और आपकी जो मनी है वो भी आपके अकाउंट से कट की है तो यह प्रॉब्लम आ रही है तो इसका सोजिशन बताऊंगा आज की वीडियो में तो वीडियो पसंदा है वीडियो को लाइक आपका इंटरनेक्ट कनेक्शन है वो बहुत ही बड़ी होना चाहिए अगर आपका इंटरनेक्ट कनेक्शन भी ठीक है फिर भी यह प्रॉब्लम आ रही है तो इसका एक अनेजर रिजन ही हो सकता है कि जो आपका बैंक है उन्होंने आपकी जो ओनलाइन पेमेंट होती है उस अगर आपकी आपके ओनलाइन पेमेंट भी इनेबल आपके अगाउंट की है एक बैंक अकाउंट की तो फिर भी यह प्रॉब्लम आ रहे हैं तो आपका अपने अगर आप उनसे kontakt करोगे तो आपकी जो problem है वो बहुत ही जल्द सौल्व होजाएगी ऐसे कुछ करोगे उससे आपकी problem is solved नहीं होगी तो मैंने उनके साथ kontakt किया था मेरे problem solved थी कैसे kontakt करें आज की video में पतांगा तो आज मैं आपको पताऊंगा एक अलग मैथर उनसे कॉंटेक्ट करने का यहां पे सबसे पहले गूगल पे उनका इमेल हमें डून लेना है इमेल हमें मिल चुका है cis reply at the rate amazon.com तो इस email address पे उनको एक mail send करना है किस format में send करना यह सब आज की वीडियो में बताऊंगा तो यहां से सबसे पहले email पे चले जाते हैं तो email में जाने के बात यहां से सबसे पहले आपको select करना पड़ेगा subject subject किया है जो problem face करें आप अपने amazon में वो आपको यहां पर लिख देना है जब भी आपको कुछ problem face करें यहां delivery करते वक्त जो भी है आपको यहां पर लिख देना है उसके बारे में subject में उसके बात compose email में आना है कमपोज दום email में आपको information देनी अपने account की जिस account में आप जो problem है वो face कर रहे हुग उसका नाम बताना है मूबाईल नमबर बताना है वह साथ में email भी बताना है जो इस अकाउंट के साथ लिंक है यह सब आपको यहां पर लिख देना है यह सब लिखने के साथ आपको यहां पर जो प्रॉब्लम आ रही है उसको एक्स्प्लेंड करना है डिटेल में तो प्रॉब्लम एक्स्प्लेंड करने के बाद आपको क्या करना है आपको सारी information दे देनी है और ध्यान से चेक कर लेना है उसके बाद एक screenshot attach कर देना है जो problem आप face कर रहे हो screenshot attach करने के साथ हम इस mail को send करना है और 47 गंटों गया तो उनकी team का reply आएगा और वो हमारी problem है उसको solve कर देंगे तो आई हो वीडियो आपके लिए informative साबित हुई होगी अगर वीडियो पिसंदा है वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को subscribe करें ऐसी informative वीडियो देखने के लिए